वो गुडदीनिंग्स ट्रेंग्ट謝謝 टोड़ही स्था ट्वापिक टाइप्स ओफ स्संस기도ší त कहता है दिफरेंट्ट्ट्रेंट्टे इन vermagerिष lagi टोल एंगायो के समःबशित करेने विसने नेस ओंतों users में क्या है हम क्या है differentiate करते हैं organization को कि हम actual में services किस तरह से दे रहे हैं simply उसमें क्या involved होते है customer employees या both तो उनमें किस तरह के contact रहेगा कैता उसके उपर depend करते है कि हमारा services gap कैसा होगा तो कैता self-subsist के case में जहां पर ऐसा environment प्रोवाइड किया जाते है जहां पर customer खुद क्या है services एक में involved होता है services activity परफॉर्म करता है उसमें क्या है services employee की जुरत नहीं होती है for example banking services ATM card आप असेस कर रहे हूँ ठीक है second is interpersonal services जहां पर बहुत कहता हमारे पास क्या है customer employee दोनों में interaction होती है दोनों का present होना जुरूरी होता है ठीक है like in case of bank गए हो hotel गए हो education institute गए हो जहां पर कहता है जो customer है और employer दोनों में interaction होगी ठीक है second है हमारे पास remote services remote services क्या है जहां पर जो क्या है customer का role क्या है नहीं होता वो कोई भी role play नहीं करता उसकी requirement नहीं होती है customer का available नहीं होना जुरूरी नहीं होता like कहता है insurance company है telephone company है ठीक है mail order services है तो वहाँ पर कहता हमें जुरूरत नहीं पड़ती है जो employee है वो ही just क्या है perform करता है next complexity of services gap evidence तो कहता है इसमें हमारे पास क्या है दो तरह के environment आते है एक elaborate environment ठीक है दूसरा lean environment elaborate environment क्या होता है जहां पर living and non-living elements आते है ठीक है lean environment में जहां पर हमारे पास क्या आ जाती है कुछ instrument आ जाती है ठीक है तो कहता हमारे पास क्या है इले सेथिट को तो बेसी बेसे प्र सेप्इस पर डिवायड किया है based on complexity क्या है sometimes ता जो हमारे environment आ काफी ज्याद़ complex होता है sometimes कहता है बहति सीम्पल होता है ठीक है तो कहता है सिम्पल इनवार resin होता है उसके खुद ही कहता, operate कर रहा है और services ले रहा है दूसरी हैंड हमारे बास क्या आते हैं कहता, complex environment आते हैं जैसे hospitals हैं, ठीक है, अब कहता है, hospitals में क्या है हमें क्या है, proper हमारे rooms होने चाहिए, departments होने चाहिए employees, doctor, each and everything क्या है, proper place पर होने चाहिए तो वहां का environment क्या है हमारे लिए, complex environment है हमें क्या है, properly हर एक चीज़ को manage करना होता है next हमारे पास आते है, typology implications तो कहता है, typology implications में, who should be consult in marketing, substance, cap and other evidence decision तो कहता है, firm locate करती है, itself, self-substance sell होगा तो कहता है, वहां पर हमें क्या है, customer की need क्या है, जिससे, उसके accordingly हम उने क्या environment provide करेंगे कि वो satisfied हो, ठीक है, तो दूसरा क्या है, organization का goal क्या है, हम उस पर ध्यान देंगे कि हमारी जो self-substance form है, ठीक है, वो अपने goal को achieve कर पाएगी properly या नहीं ठीक है, अगर कहता हमारे पास क्या है, remote system है, वहां पर हम क्या है, जो हमारे क्या है, employees है उनके उपर ध्यान देंगे कि उन्हें किस तरह का environment चाहिए ठीक है, उसके बाद हमारे पास जाते है, how complex is set the decision regarding subsistcape तो कहता हमें care decision लेना है कि हमारा subsistcape कैसा होगा, कहता हम more complex होगा, या lean होगा, उसके basis पे कहता हम care decision लेंगे, जिससे क्या है, हमारा जो goal है, वो क्या है, achieve हो सके Thank you